आपके बाल जड़ते हैं दरसल जब भी हम tension लेते हैं तो उससे हमारे बालों की जड़ों में blood का circulation कम होजाता है जिससे हमारे बालों की जड़ें कमजोर हो जाती है और बाल तूटने लगते हैं इसलिए आपने अक्सर ही देखा होगा ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा टेंशन लेते हैं उनके बाल काफी कम होते हैं साथी साथ दोस्तो बहुत से लोग ऐसे हैं जो जड़ते हुए बालों को रोकने के लिए कई तरह के हेर केर प्रॉडक्स लगाते हैं उन प्रॉडक्स को लगाने से भी हमारे बाल जड़ना बन नहीं होते बलकि जड़ना जारतीजी से शुरू हो जाते हैं इसके लवा कई लोग कई तरह के सप्लिमेट्स लेते हैं जैसे कि विटामिनी, बायोटिन, विटामिन्स, मिनरल्स कई तरह के सप्लिमेट्स लेते हैं लेकिन फिर भी फाइदा नहीं मिलता दरसल दोस्तों हमारे बालों के जड़ने के पीछे के कई कारण हो सकते हैं मान लीजी आपकी बॉडी में खून की कमी है तो खून की कमी से भी हमारे बालों की जड़े कमजोर हो जाती है और बाल जड़ने लगते हैं उपर पिंक रंके या वाइट कलर के फूल आते हैं ये बहुत ही जुन्दर लगता है देखने में अगर आपको अपने बालों को जड़ने से रोकना है तो इस पौधे का इस्सेमाल करना है इसकी सरफ कुछ पत्यों को और फूलों को लेकर उसे अच्छी तरह से पीस लीजिए अच्छी तरह से पीस कर आपको इसके अंदर से रस निकाल लेना है ये रस आपके लिए एक अमरित का काम करेगा इस रस को आपको अपने बालों की जड़ों में हर रोज लगाना है लगातर एक हफता आपको बस बालों की जड़ों में इस रस को लगाना है इससे आपके बा बहुत लोग फाइदा भी ले चुके हैं। बहुत लोगों के चहरे पर पिंपल्स निकलते हैं। बहुत लोगों के चहरे पर पिंपल्स निकलते हैं। कौन सी बिमारी होती है। अगर दोस्तों आपको बातरूम पीले रंका आता है या आपकी स्किन पर बहुत ज्यादा खाज खुजली होती है। इसके राव दोस्तों अगर आपको ज्यादा पसीना आता है या आपकी श्रीर से बदबूर आती है। तो ये कुछ कारण होते हैं जिससे आपको ये पता चलता है आपकी बौड़ी में पित्त बढ़ा हुआ है। अब पित्त बढ़ने से जो सबसे बड़ी बिमारी होती है वो है हॉर्मोन की बिमारिया। hormonal imbalance की बिमारियां जैसे की thyroid और diabetes ये सिरफ पित बढ़ने से होती है तो दोस्तों अगर आप कुछ ऐसी दवाईयां खा रहे हैं जो आपके पित को बढ़ाती है या कुछ ऐसी diet खा रहे हैं जो आपके पित को बढ़ाती है तो इससे आपको diabetes, thyroid हो सकता है इसलिए दोस्तों अगर pimples को ठीक करना चाहते हैं तो ये दवाईयां मत खाएं इससे आपको diabetes और thyroid जैसी बिमारियां हो सकती है pimples को ठीक करने का सबसे बढ़िया इलाज सदा बाहर है सदा बाहर की पतिगां और इसके फूल दोनों को पीस कर इसका पेस्ट बना कर अपने चेहरे पर लगाएं एक महीने के अंदर अंदर आपकी स्किन से जुड़ी हुई सारी प्राब्लम्स बिलकुर जीको जाएंगी और साथ ही साथ आपकी डायविटीज को अगर खतम करना चाहते हैं तो सदा बाहर की 2-3 पतिगां सुवए खाली पेट खाना शुरू करते डायविटीज दो से एक lifestyle disease है इसे असानी से खतम किया जा सकता है लेकिन अगर आज की medical science की बात करें तो वो कहती है कि डायविटीज खतम नहीं हो सकती कारण है कि आपका lifestyle आप change नहीं करते डायविटीज एक lifestyle disease है पित भढ़ने के कारण होती है जो आज कल हम खाते हैं वो सारी चीज़े acidic होती है जितने मिर्च मसाले हम खाते हैं वो हमारी बाड़ी में पित भढ़ाते हैं पित भढ़ने से बाड़ी में hormones का imbalance होता है और diabetes हो जाती है सबसे पहले आपको ऐसी चीज़ें खानी है जो acidic ना हो alkaline हो alkaline चीज़ों में सबसे बढ़िया है नारियल का पानी और सफेथ पेठे का रस इनके साथ आप अपनी diabetes को easily control कर सकते हैं साथी साथ अगर आप सदा बहार की पत्यों को सुबह खाली पेठ खाते हैं तो इससे आपको insulin production में मदद मिलेगी और आपकी diabetes बिना दवाईयों के ठीक होनी शुरू हो जाएगी इसके लब दोस्तों अगर आप कैंसर जैसी घातक बिमारी से बचना चाहते हैं तो भी सदा बहार आपके लिए बहुत फाइदे मत है दोस्तों कैंसर एक ऐसी बिमारी है जिसका बहुत से लोग नाम तक लेना नहीं चाहते हैं कुछ लोग इसे दूसरी बिमारी कहकर बुलाती हैं क्योंकि दोस्तों ये बिमारी इंसान की हेल्थ के साथ साथ उसका पैसा तक खराब कर देती हैं जो इंसान पूरी जिंदगी में कमाता है वो सारा ये बिमारी कुछ ही मिंटों में ले जाती है इसलिए दोस्तों, कैंसर जैसी घातक बिमारी से बचे रहना बहुत ज़रूरी है इसके लिए सदा बहार आपके लिए बहुत फायदे मन रहेगा दरसल सदा बहार की पत्यां एंटी आक्सिटन्ट से भरपूर होती है जो कि हमारी बॉड़ी में फ्री रेडिकल्स को डैमेज करती है और कैंसर जैसी घातक बिमारी को बढ़ने से रोकती है कुछ लोग ये समझ नहीं पाते हैं कि कैंसर क्या होता है दरसल दोस्तों हमारी बॉड़ी में दो तरह के सेल्स होते हैं Living Cells और Dead Cells अगर आपकी बाड़ी में किसी पटिकुलर औरगन में Dead Cells जमा होने शुरू हो जाएं तो ये उस औरगन को खराब कर देते हैं इसे ही हम Tumor कहते हैं इसे ही Cancer कहते हैं अगर आप अपनी डाइट में कुछ ऐसी चीज़े खाते हैं जादा तली हुई हैं तो ये चीज़े एक तरह से Dead हो जाती हैं क्योंकि इस खाने के अंदर के सारे Living Cells मर जाते हैं और इस खाने को खाने से हमारी बाड़ी में Dead Cells बढ़ना शुरू हो जाते हैं और यही सबसे बड़ा कारण है Cancer का अगर आप अपनी डाइट में ज्यादा से ज्यादा चीज़ें कच्ची खाते हैं ऐसी चीज़ें खाते हैं जो सीधी प्रकृती से आती हैं ना कि फैक्टरी से आती हैं तो आपकी बाड़ी हमेशा Cancer से बजी रह सकती हैं इसलिए दोस्तो आयरवेद भी यही कहता है कि आपको पूरे दिन में कम से कम 50% चीज़ें कच्ची जरूर खानी चाहिए अगर आप अपनी डाइट में कच्ची चीज़ें शामिल करते हैं जैसे कि फल, कच्ची सबजियां, सप्टाउट, सैलेड तो इन चीज़ों को खाने से आप कैंसर जैसी घातक बिमारी से बचे रह सकते हैं साथी साथ दोस्तो आपको सदा बहार की 2-3 पत्तियों का सेवन सुबह खाली पेट करना है ऐसा करने से भी कैंसर जैसी घातक बिमारी से आप बचे रह सकते हैं इसके लवाद दोस्तों अगर आपको मुटापा बढ़ चुका है, अगर आप अपने वजन को कम करना चाहते हैं, तो आपके लिए सदा बाहर बहुत ही अच्छा है, बहुत से लोग वजन को कम करने के लिए डाइटिंग करते हैं, लेकिन उससे उनको फायदा बिल्कुल नही होता, क्योंकि दोस्तों हम हमेशे यही समझते हैं कि हमारे ज़्यादा खान पान की वज़े से मुटापा आता है, ये चीज़ हर इंसान पर लागुन नहीं होती, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे भी हैं, जो बहुत ही कम खाते हैं, फिर भी मोटे हैं, कारण है हमारी बाड़ी के लिए आपको सदा बहार की पत्यों को सुबह खाली पेट खाना है, दोसे तीन सदा बहार की पत्याँ अगर आप सुबह खाली पेट खाते हैं, तो इससे आपका मेटाबॉलिक रेट भड़ेगा, जिससे आपके पेट के अंदर की चर्बी एनर्जी में कनवर्ट होनी तो दोस्तों इस तरह से सदाबाहार के जरीए आप अपने श्रीर की कई बीमारियों को खतम कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब का बटन है उसे दबा दें और हमारे चनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें तकि आपके पास हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचें। ऐसी ही वीडियो के साथ फ्रेंट्स जबारा मिलेंगे धन्यवाद